हे गाइस, कैसे हैं आप? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सैमसंग के इस फ़ोन की कैमरा सेटिंग्स के बारे में। सो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको इस फ़ोन की कैमरा सेटिंग्स बताने वाला हूं। सो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना है। So guys, without any waste time let's go start video. First of all यहाँ पर कैमरा ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर जैसे ही क्लिक करते हैं यहाँ पर सिंपल आपका फ़ोटो आ जाता है। बट यहाँ पर अगर क्लिक कर देते हैं आप तो वाइड एंगल आ जाता है। यहाँ पर आप इस तरीके से इधर की तरफ स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आप तीस एक्स जूम कर सकते हैं। ओके, इस तरीके थर्टी एक्स यहाँ पर आप जूम कर पाएंगे अपने इस डिवाइस में। नेक्स्ट यहाँ पर ये फ्रंट कैमरा आ जाता है। तो फ्रंट कैमरे से यहाँ पर अगर आप सेल्फी लेना चाहते हैं तो सिंगल है तो इस तरीके से कर दें, और डबल है तो आप इस तरीके से कर देंगे तो पीछे को हट जाता है, तो कैमरा थोड़ा सा पीछे हट जाता है इसमें भी। ओके, थोड़ा सा वाइड एंगल में आ जाता है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर फ्रंट कैमरा ओपन करके ही रखते हैं, जिससे आपको दिख जाए कि यहाँ पर ये कैमरा सेटिंग्स ही हैं। ओके, कि नीचे रखा हुआ फ़ोन है तो यहाँ पर कुछ भी नहीं दिखता है। नेक्स्ट यहाँ पर सेटिंग्स पे क्लिक करना है आपको। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्लिक कर देंगे इस तरीके से टेक बस्ट शूट, तो इससे क्या होता है यहाँ पर प्रेस करके रखेंगे तो बहुत सारे शूट आपके हो जाते हैं, बहुत सारे फ़ोटो आ जाते हैं अगर आप इस पर कर देंगे क्लिक। नेक्स्ट यहाँ पर आपको वाटर मार्क मिल जाता है। वाटर मार्क अपने डिवाइस में यहाँ पर ऑन कर पाएंगे। मैंने ऑलरेडी ऑन करके रखा है तो वाटर मार्क यहाँ पर नाम लिख लेंगे और यहाँ से सेव कर देंगे। ओके, इसके लिए यहाँ से आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। बाकी नेक्स्ट यहाँ पर आपको एडवांस पिक्चर पे जाना है, तो यहाँ से अगर आप अपने फ़ोटो की कुछ क्वालिटी को बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं इसे ऑन। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर एडवांस वीडियो ऑप्शन, तो यहाँ पर आपको वीडियो के लिए वीडियो के लिए मिल जाते हैं, तो यहाँ से ऑन करके रखना है। इससे आपको H D R ten plus यहाँ पर क्वालिटी कलर्स वगैरह आ जाते हैं, ऑप्टिमाइज कलर्स हो जाते हैं। ओके, वीडियोस में। नेक्स्ट यहाँ पर नीचे आना है, शूटिंग मेथड मेथड्स पे जाना है और यहाँ से इसे ऑन करना है और इसे ऑन करना है और इसे ऑन करना है, तीनों ऑप्शन को ऑन करना है। उसके बाद यहाँ पर प्रेस इस पे जाना है, तो यहाँ पर अगर आप चाहते हैं वॉल्यूम बटन से यहाँ पर फ़ोटो शूट करना है तो यहाँ से इसे ऑन कर दें। अगर जूम इन जूम आउट करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर दें। तो यहाँ से हम फ़ोटो लेना चाहते हैं वॉल्यूम बटन से तो इसे ऑन कर देंगे। और अगर आप इसे ऑन करके रखते हैं तो यहाँ पर आप बोल देते हैं चीज़, तो यहाँ पर आपका फ़ोटो शूट हो जाता है। और यहाँ से अगर इसे इसे ऑन करते हैं तो यहाँ पर आप एक्स्ट्रा शूटर मतलब कर सकते हैं। और इसे ऑन करने से यहाँ पर फ्रंट कैमरे से इस तरीके से हैंड को दिखाकर फ़ोटो शूट कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ से बैक करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं इस तरीके से प्रेस करता हूँ, तो यहाँ पर आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये वीडियो बन जाएगी। बाकी बैक करते हैं तो यहाँ पर इस तरीके से फ़ोटो शूट हो रहा है। ओके, इस तरीके से। नेक्स्ट यहाँ पर अगर मैं बोल देता हूँ, यहाँ पर बोल दिया चीज़, तो यहाँ पर फ़ोटो शूट हो रहा है। ओके, तो यहाँ से भी फ़ोटो शूट हो जाता है इस तरीके से। नेक्स्ट यहाँ पर फ्रंट कैमरा को ऑन करते हैं, उसके बाद यहाँ पर इस तरीके से हैंड को दिखा देते हैं, तो यहाँ से भी आपका फ़ोटो शूट हो जाता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। ओके, नेक्स्ट ये फ़ोटोज़ हैं। बाकी यहाँ पर आपको ये सेटिंग्स पे जाना है, सॉरी सेटिंग्स पे जाना है, उसके बाद यहाँ पर नीचे आना है और यहाँ पर परमिशन पे जाना है और यहाँ पर परमिशन आपको अलाउ कर देनी है सभी की। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग्स टू कीप, इस पर क्लिक करना है और कैमरा मोड यहाँ से इसे ऑन कर देना है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको फ़िल्टर्स को ऑन कर देना है, जिससे कि आपकी वीडियो पर या फ़ोटो पर जो भी फ़िल्टर लगाना चाहें वो यहाँ पर आप लगा पाएंगे। ओके, नेक्स्ट यहाँ से बैक चले जाना है और बैक जाने के बाद यहाँ पर आपको ये मिल जाता है फ्लैश लाइट का ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ से अगर आप इसे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर फ्लैश लाइट हमेशा ऑफ रहती है और अगर आप यहाँ से इसे क्लिक कर देंगे तो ये फ्लैश लाइट हमेशा ऑन रहती है। ओके, और अगर आप यहाँ पर ऑटो पर कर देंगे तो क्या होगा कि अगर अंधेरा है तो फ़ोटो यहाँ पर अंधेरे में फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी और उजाले में फ्लैश लाइट ऑफ हो जाती है, इस तरीके से। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर टाइमर लगा सकते हैं अपने फ़ोन फ़ोन में, जैसे कोई भी फ़ोटो लेते हैं आप तो यहाँ से टाइमर लगा सकते हैं, तीन सेकंड में पाँच सेकंड में फ़ोटो लेना चाहते हैं। बाकी यहाँ पर आप मोशन फ़ोटो ऑन कर सकते हैं इस तरीके से। ओके, और यहाँ से आप वीडियो में, आप अपने वीडियो में या फ़ोटो में इस तरीके से यहाँ पर कुछ फ़िल्टर्स लगा सकते हैं, यहाँ पर बहुत सारे फ़िल्टर आपको मिल जाएंगे। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर फेस पे जाएंगे तो फेस को यहाँ पर ब्यूटी बढ़ा सकते हैं और कलर टोन यहाँ से आपको नेचुरल वार्म यहाँ से आप कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर पोर्ट्रेट का ऑप्शन मिल जाता है, बैक कैमरे पे भी और फ्रंट कैमरे पे भी। तो पोर्ट्रेट से क्या होता है, यहाँ पर अगर आप फ़ोटो जो भी लेते हैं तो उस इस इसका फ़ोटो लिया तो यहाँ पर ये फ़ोटो एकदम सही आएगा और पीछे का ब्लर हो जाता है। नेक्स्ट यहाँ से वीडियो बनाएंगे, मोर के ऑप्शन पे जाना है, यहाँ पर प्रो वाले ऑप्शन पे जाना है। तो यहाँ से आप अपने फ़ोन में ये ऑप्शन मिल जाते हैं। इससे क्या होता है, यहाँ पर ये कैमरे वाले जो डी एस एल आर वाले यहाँ पर आपको फंक्शंस मिल जाते हैं, जिससे आपकी पिक्चर की क्वालिटी काफ़ी इम्प्रूव हो जाती है। उसके बाद यहाँ पर आपको प्रो वीडियो मिल जाती है, वीडियो में भी आप वो इफ़ेक्ट्स लगा सकते हैं। नेक्स्ट नाइट मोड का ऑप्शन मिल जाता है। इससे क्या होता है, अगर नाइट के समय आप फ़ोन को यूज करते हैं, कोई भी फ़ोटो लेते हैं तो अंधेरे में काफ़ी क्लियर फ़ोटो आ जाते हैं आपके इससे। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आपको यहाँ पर फूड मिल जाते हैं, प्रोनोमा मिल जाते हैं। जैसे प्रोनोमा से आप यहाँ पर एक ग्रुप का पूरे का फ़ोटो ले सकते हैं। सुपर स्लो मोशन मिल जाता है और स्लो मोशन मिल जाता है। तो यहाँ से स्लो मोशन पे जाएंगे तो यहाँ से स्लो मोशन इस तरीके से स्टार्ट हो जाती है आपकी वीडियो। यहाँ पर इस तरीके से क्लिक कर देंगे तो स्लो मोशन वीडियो कंप्लीट हो जाती है। तो यहाँ से आप अपने डिवाइस में स्लो मोशन वीडियो भी बना पाएंगे।
और फ्रंट कैमरे से अगर आप वीडियो बनाना चाहते हैं तो फ्रंट कैमरे से भी इस तरीके से स्लो मोशन बना सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर स्लो मोशन वीडियो यहाँ पर क्लिक की, यहाँ पर देख पा रहे हैं फिंगर कितना मेरा स्लो स्लो यहाँ पर हिल रहा है। ओके, तो इस तरीके से आप अपने डिवाइस में स्लो मोशन वीडियो बना पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको सुपर स्लो मोशन भी मिल जाता है, तो सुपर स्लो मोशन में जाएंगे और यहाँ से सुपर स्लो मोशन आपका सिर्फ बैक कैमरे से ही काम करता है। ओके, तो सुपर स्लो मोशन में भी आप यहाँ पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाएंगे। इसका कोई फिक्स टाइम होता है, अपने हिसाब से ही टाइम रहता है, आप अपने हिसाब से यहाँ पर स्लो मोशन वीडियो नहीं बना पाएंगे सुपर सुपर स्लो मोशन में। ओके, उसके बाद यहाँ पर हाइपर लैप्स मिल जाता है और पोर्ट्रेट वीडियोस मिल जाती है। पोर्ट्रेट वीडियो बनानी है आपको पीछे ब्लर करके, जैसे बुके इफेक्ट में आप यहाँ पर वीडियोस को बना पाएंगे, जैसे कि यहाँ पर डी एस एल आर वगैरह से बनाते हैं। ओके, तो वो यहाँ पर आप बना पाएंगे। ओके, तो इस तरीके से आप यहाँ पर इन्हें यूज कर पाएंगे। और ए आर जोन मिल जाते हैं आपको, इस पर क्लिक करना है तो यहाँ पर ए आर जोन आपको मिल जाते हैं। ओके, तो यहाँ पर इंटरनेट यूज़ करके या फिर प्लस के आइकन पे जाएंगे तो यहाँ पर आप इन्हें अपने हिसाब से भी प्लस कर सकते हैं नीचे की ओर। ओके, जैसे कि यहाँ पर मैं अभी स्लो मोशन को कर लेता हूँ तो यहाँ पर स्लो मोशन मैंने यहाँ रख दिया तो यहाँ पर ये स्लो मोशन आ जाता है। ओके, जैसे कि यहाँ पर आप देख देख पा रहे हैं ये स्लो मोशन आ गया है। इसी तरीके से आप और भी किसी यहाँ पर किसी भी फंक्शन को यहाँ पर ला सकते हैं। सो गाइज आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ से वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर से कर देना। और अगर आपको इस फ़ोन की और वीडियोस देखनी है टिप्स एंड ट्रिक की, HiddenFeatureshindi की, तो आप हमारे चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं। हमारे चैनल पर आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी इस फ़ोन की HiddenFeatureshindi की। सो गाइज इस फ़ोन के कुछ पिक्चर्स क्वालिटी यहाँ पर ये सैम्पल्स हैं, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कितने क्लियर ये नाइट मोड का फ़ोटो है, यहाँ पर ये वीडियोस नाइट मोड की, बाकी यहाँ पर ये फ़ोटो है। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। बाकी इस फ़ोन की और भी बहुत सारी वीडियोस हमारे चैनल पर आपको मिल जाएंगी। सो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।